Hello friends, welcome to Stocksrins dot com. तो आज के इस वीडियो में हम अपनी वेबसाइट पे जो ये OI analysis है इस टूल के बारे में समझेंगे। ये मैंने एक नया टूल बनाया है इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए, जो लोग इंट्राडे में ट्रेड करते हैं उनके लिए, कि इस open interest को देख के, इस काइंड ऑफ अ डैशबोर्ड को देख के हम एक मार्केट का डायरेक्शन कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं। अभी ये टूल सिर्फ निफ्टी के लिए काम कर रहा है, बट आने वाले दिनों में एक वीक में या दो वीक में ये बैंक निफ्टी के लिए भी मैं इसे इम्प्लीमेंट कर दूंगा, बट अभी आप सिर्फ निफ्टी के लिए इसको यूज कर सकते हैं। इस टूल में मैं आपको बताऊंगा कि काइंड ऑफ ये ट्रेंडिंग OI किस डायरेक्शन में बढ़ रहा है, उससे हम मार्केट का प्रिडिक्शन कैसे निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए और आपको इस वीडियो से, हमारे चैनल से ऑप्शन से रिलेटेड कुछ भी चीजें सीखने को मिल रही हैं, आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, कमेंट्स करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमारी वेबसाइट StocksRin डॉट कॉम पे जाके OI analysis पे क्लिक करते हैं तो आपको ये पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको ये तीन सेक्शन दिख रहे हैं, एक इस साइड में टेबल टाइप का है और इस साइड में ग्राफ टाइप का है। तो इसमें हम क्या देख रहे हैं, सबसे पहले हम इसको समझ लेते हैं। पहले आप एक कॉन्सेप्ट समझिए, open interest analysis कैसे किया जाता है, open interest का एनालिसिस। तो आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे या फिर आपको पता होगा कि हम open interest का एनालिसिस हमेशा सेलर्स पर्सपेक्टिव साइड से करते हैं कि अगर call side में open interest बढ़ रहा है तो मतलब call side में सेलर्स ज्यादा हैं, तो मार्केट का डायरेक्शन bearish हो सकता है। और अगर Put side में open interest ज्यादा है call side की कंपेयर में, तो मार्केट का डायरेक्शन अप साइड में हो सकता है, क्योंकि ज्यादातर सेलर्स Put side में राइट कर रहे हैं। Put side में ज्यादा राइट कर रहे हैं तो मतलब उनका एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट ऊपर जाएगा। तो हम इंट्राडे बेसिस में हमें Change In Open Interest बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है हमारे लिए, Change In Open Interest. अब आप ऑप्शन चेन पे आके किसी भी टाइम पे एनएसई की वेबसाइट पे देखेंगे तो आपको ये उस टाइम का स्नैपशॉट मिलेगा। आपको ऐसा स्नैपशॉट नहीं मिल सकता है सुबह से लेके शाम तक हर पांच मिनट के बाद या फिर हर दस मिनट के बाद open interest कैसे ट्रेंड कर रहा था। तो ये kind of a trending open interest बताता है हमारा। ये सुबह नाइन सिक्सटीन से स्टार्ट हो जाता है एनएसई की वेबसाइट से डेटा कलेक्ट करना। इंट्राडे बेसिस के लिए हमने अपनी StocksRin वेबसाइट पे intraday OI analysis करके टूल बनाया है। तो इस टूल में क्या है, इसमें हम change in open interest trending दिखाते हैं कि मॉर्निंग में कितने बजे से कि पाँच मिनट के इंटरवल पे क्या एक्टिविटी हो रही थी, किस साइड में कितना open interest बढ़ रहा था। तो यहाँ पे इंट्राडे बेसिस में हमारा ये Change In Open Interest बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है। कि जैसे आप देख सकते हैं कि ये जो मार्केट हमने स्नैपशॉट लिया है, तेरह तारीख का स्नैपशॉट है, तेरह अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी वन का। तो उस दिन मार्केट बहुत बुलिश था। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पे Put side में Change In Open Interest सारी स्ट्राइक्स पे इंक्रीज हो रहा था, ओके। और कॉल की साइड में open interest डिक्रीज हो रहा था। तेरह तारीख काफी बुलिश डे था, इसलिए open interest यहाँ पे change in open interest decrease हो रहा था। बट कभी जब भी क्या कैसा होता है कि मार्केट थोड़ा साइडवेज है या फिर थोड़ा सा बुलिश है तो यहाँ पे कम एक्टिविटी हो रही होती है, यहाँ पे open interest कम बढ़ रहा होता है, चेंज इन open interest, और Put side में open interest ज्यादा बढ़ रहा होता है। ये बुलिश केस हो गया। bearish केस में क्या होता है, कॉल की साइड में चेंज इन open interest इस साइड में यहाँ पे इंक्रीज हो रहा होता है और पुट की साइड में भी शायद इंक्रीज हो रहा है या फिर डिक्रीज हो रहा हो, कॉल की साइड से कम इंक्रीज हो रहा होता है वहां पे। तो हम इस टूल में क्या करते हैं, सुबह या नौ बज के, जैसे मार्केट नौ पंद्रह से खुलता है तो नौ बज के सोलह मिनट से हम अपना open interest कलेक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे आप फर्स्ट वाली कॉलम पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा ये टाइम स्टैम्प लिखा हुआ। और तो दोस्तों ये टाइम स्टैम्प हमारा ये एनएसई की वेबसाइट पे जब open interest उस टाइम पे स्नैपशॉट लिया गया वो वाला टाइम है। बहुत सारी वेबसाइट आपको इस टूल को ऐसे दिखाते हैं कि नौ पंद्रह पे ये था, नौ बीस पे वो था, वो गलत तरीका है दिखाने का, क्योंकि एनएसई की वेबसाइट पे हर तीन मिनट के बाद open interest अपडेट होता है। तो कभी जब भी चार मिनट के बाद भी होता है, कभी जब भी पांच मिनट के बाद भी होता है। तो इसको पांच मिनट के इंटरवल पे दिखाना that is wrong assumption. तो ये जो टाइम स्टैम्प दिया गया है ये हमारे एनएसई की वेबसाइट से ये डेटा कब अपडेट हुआ है वो वाला टाइम है, ना कि पांच मिनट के तीन मिनट। मोस्टली ये डेटा जो हमारा रहता है तीन मिनट के इंटरवल पे अपडेट हो रहा होता रहता है। पेज दोस्तों ऑटोमेटिक अपडेट हो रहा होता है, तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं। यहाँ पे यहाँ पे आप ये रेड कलर की लाइन जाते हुए देख लेंगे तो मतलब वो रिक्वेस्ट जा रही है सर्वर पे, तो आपका डेटा अपडेट हो जाएगा। और दूसरे कॉलम में ये हम यहाँ पे लास्ट ट्रेडेड प्राइस क्या कितना रहा था निफ्टी पे जब ये डेटा open interest का स्नैपशॉट लिया हुआ था हमने, तो चौदह हजार तीन सौ पांच हो रहा था निफ्टी का प्राइस। हमने नौ बज इक्कीस मिनट पे ये स्नैपशॉट लिया है। Change in open interest call की साइड और change in open interest put की साइड में ये हमने लिया हुआ है। तो इस टाइम पे कॉल की साइड में बीस हजार कॉन्ट्रैक्ट ओपन थे अप्रॉक्स। आप ये लाइन देख सकते हैं, इसका मतलब ये है कि डेटा हमारे सर्वर पे जा रहा है और ये पेज ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो जाएगा। और पुट की साइड में करीब करीब अठारह हजार open interest था जब मार्केट ओपन हुआ था उस टाइम पे। अब सारे दिन एक्टिविटी कैसी रही यहाँ पे हम आके देख सकते हैं। अब ये, ये जो है ये वाला कॉलम OI डिफरेंस, इस कॉलम में मैंने क्या किया हुआ है, put minus call open interest, ये चेंज इन open interest है पूरी ऑप्शन चेन का, आप ये ध्यान रखिए। यहाँ पे ये ऑप्शन चेन है, इनको पूरे को कैलकुलेट सम किया गया है और इस पूरे को सम किया गया है। इस टोटल में से पुट के टोटल में से चेंज इन open interest में से कॉल का चेंज इन open interest का टोटल सेपरेट कर दिया गया है। तो यहाँ पे ये वो नम, वो नंबर है। अब इसका मतलब क्या है दोस्तों, यहाँ पे कॉल की साइड में open interest ज्यादा है, तो मतलब कॉल की साइड में open interest ज्यादा है तो यहाँ पे हमारा bearish सिग्नल जनरेट करेगा।
ओके, अब जैसे ही मार्केट ओपन हुआ bearish सिग्नल के बाद 9:26 पे अराउंड 10 मिनट के बाद ये हमारा टर्न हो गया बुलिश सिग्नल पे। अब देखिए यहाँ पे ये 30,000 open interest हो गया और यहाँ पे Put side में Change In open interest 37,000 करीब कॉन्ट्रैक्ट हो गए। मतलब हमें साफ साफ दिखाई दे रहा है कि हमारा करीब करीब 7,000 कॉन्ट्रैक्ट पुट की साइड में ज्यादा जनरेट हो रहा है। तो ये हमारा सिग्नल बुलिश जनरेट कर रहा है। और ये जो ये छठा जो कॉलम है यहाँ पे ये डायरेक्शन दिखा रही है, पिछले डायरेक्शन से इस वाले कॉलम में और इस वाले डेटा में डायरेक्शन में क्या चेंज हो रहा है। जैसे 7000 था, ठीक है, अब 7000 में डिफरेंस मतलब ये डिफरेंस बढ़ रहा है तो ये डायरेक्शन अप होगी, अगर ये डिफरेंस कम हो रहा है तो ये डायरेक्शन डाउन होगी। तो इसी चीज को हमने ये ग्राफ्स में समझा है। जो रेड कलर की लाइन है change in put open interest बता रहा है और ये ग्रीन कलर की लाइन है change in total change in call option बता रहा है। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि स्लोली स्लोली फ्रॉम मॉर्निंग से थोड़े सी देर तक कॉल और पुट ऑप्शन बढ़ते रहे थे। थोड़ी देर बाद Put side में रेड कलर की लाइन है ये इंक्रीज होने लगी, मतलब total change in open interest put side में इंक्रीज हो रहा है, मतलब Put side में ज्यादा राइटिंग हो रही है। call side में भी राइटिंग हो रही है, बट यहाँ पे ये देखिए फ्लैट लाइन है और फिर उसके बाद करीब करीब यहाँ पे 11 या 11:20 पे ये लाइन कॉल की साइड में ये डिक्रीज होने लग जाती है। और स्पेशली यहाँ के बाद ये देखिए अराउंड इस पॉइंट के बाद बारह बज के पचास मिनट पे जो ये, ये पॉइंट हो रहा है हमारा तेरह बज तेरह मतलब एक बजे करीब, यहाँ पे एक बजे करीब, यहाँ पे यहाँ से देखिए क्लियरली हमें पता लगने लग रहा है कॉल का open interest डिक्रीज होने लगा है और पुट का open interest वहीं की वहीं थोड़ा सा इंक्रीज हो रहा है और कॉल का open interest डिक्रीज हो रहा है। तो मतलब ये काइंड ऑफ हमें यहाँ से पता चल रहा है जो मार्केट में bullish trend चल रहा होगा वो स्ट्रांग होता जा रहा है। और ये जो लाइन है ये हमारी डिफरेंस की लाइन है, OI डिफरेंस के ये जो नंबर है हमने ये इस लाइन पे प्लॉट किए हुए हैं। मतलब यहाँ पे कॉल और पुट के बीच में धीरे धीरे पूरे दिन डिफरेंस बढ़ने लगा, बढ़, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। और यहाँ पे आके देखिए, यहाँ पे आके फिर थोड़ा सा कम हुआ था और यहाँ पे आके इसने एक ब्रेकआउट दिया यहाँ पे, मतलब एक पैंतालीस पे कॉल और पुट के बीच में डिफरेंस बहुत ज्यादा बढ़ने लगा। तो मतलब पुट में ज्यादा राइटिंग हो रही है इंस्टेड ऑफ कॉल राइटिंग में। ऐसे ही हम यहाँ पे ये सिग्नल जो जनरेट हो रहा है बुलिश, बुलिश सिग्नल जब जनरेट होगा जब पुट की राइटिंग ज्यादा होगी कॉल से, और bearish सिग्नल जब जनरेट होगा जब कॉल की साइड ज्यादा राइटिंग होगी पुट से। और ये जो डायरेक्शन वाला है अब यहाँ से इसमें और इसमें अगर डिफरेंस कम हो रहा है तो ये डाउन सिग्नल जनरेट होगा और डिफरेंस बढ़ रहा है, जैसे 23,400 करीब open interest का डिफरेंस है पुट और कॉल में, और यहाँ पे ये 23,700 करीब का डिफरेंस है, राइट। कॉल और पुट के बीच में डिफरेंस बढ़ गया है तो यहाँ पे अप डायरेक्शन जा रहा है। तो अब देखो दोस्तों, किसी भी चीज को हम एक ही तरीके से एनालिसिस नहीं कर सकते, उसके साथ हमें एक दो पैरामीटर और एनालिसिस करने के लिए लगाने चाहिए। जैसे कि हम निफ्टी फ्यूचर्स का चार्ट ओपन कर लेते हैं, यहाँ पे अपने पांच मिनट का चार्ट ओपन कर लेते हैं तेरह तारीख का। तो ये देखिए जो तेरह तारीख की है, यहाँ पे ये मार्केट ओपन हुआ करीब करीब, तो यहाँ पे एक बजे के करीब मार्केट नीचे आने लगा और यहाँ पे इसने हमें ये करीब करीब ब्रेक ब्रेकआउट दिया यहाँ पे हाई वॉल्यूम में। हम यहाँ पर फ्यूचर्स का चार्ट लगाएंगे क्योंकि हमें वॉल्यूम का डेटा भी देखना है। तो वॉल्यूम का डेटा यहाँ पे एकदम दो बड़ी बड़ी कैंडल बनने लगी हैं। थोड़ा मार्केट नीचे के आने के बाद यहाँ से काइंड ऑफ रिवर्सल आने लगा है मार्केट में। तो इस टाइम पे हम जाके करीब एक पैंतीस पे जाके देखेंगे हमारा ट्रेंडिंग open interest क्या कह रहा है। एक पैंतीस पे जाके यहाँ पे, तो ये जो एक पैंतीस के अप्रोक्स अप्रोक्स यहाँ पे ये देखिए मार्केट नीचे जा रहा था, नीचे जा रहा था, बट ये सिग्नल बुलिश नहीं हुआ। तो यहाँ पे हमें एक आइडिया हो जाना चाहिए कि शायद मार्केट यहाँ से रिवर्स हो सकता है। और यहाँ से फिर देखिए मार्केट ऊपर रिवर्स होने लग गया। अब यहाँ पे हमें क्लियरली इस वाले ग्राफ में हमें क्लियरली दिखेगा एक पैंतीस के बाद इसने यहाँ पे करीब करीब पिछला जो हाई बनाया था open interest के डिफरेंस का, उसका भी यहाँ पे भी ब्रेकआउट मिल गया है हमें, और यहाँ पे भी करीब करीब यहाँ पे ब्रेकआउट मिल गया है। तो यहाँ से हम एक बुलिश, साफ साफ bullish ट्रेड बनती है हमारी। यहाँ से जाके हम पूरा दिन देखिए, पूरा दिन मार्केट ऊपर जाता ही रही है। और दोस्तों एक और चीज याद रखिए, जो ट्रेंड एक या डेढ़ बजे के बाद बनते हैं वो ट्रेंड बहुत स्ट्रांग होते हैं। दिन का ट्रेंड इतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं होता है। मार्केट में डेढ़ बजे के बाद या दो बजे के अप्रॉक्स जो ट्रेंड होते हैं, डाउन ट्रेंड भी हो या फिर अप ट्रेंड भी हो, तो वो बहुत स्ट्रांग होता है। एक तो हमारा ये प्राइस एक्शन हमें कंफर्म कर रहा है, वॉल्यूम भी कंफर्म कर रहा है, और open interest से भी हमें साफ साफ यहाँ पे पता चल रहा है कि यहाँ पे करीब करीब ये ब्रेकआउट दिया। और यहाँ से भी देखिए कॉल की open interest एकदम डिक्रीज होने लगे हैं, पुट के open interest थोड़े से इंक्रीज होने लगे हैं। तो यहाँ से हम इस तरीके से एनालिसिस कर सकते हैं दोस्तों, open interest और प्राइस एक्शन को मिला के एक काइंड ऑफ intraday basis पे हम मार्केट का डायरेक्शन थोड़ा सा प्रेडिक्ट कर सकते हैं। बट इसके साथ साथ चीज मैं एक और बताना चाहूंगा दोस्तों, कोई भी एनालिसिस होता है वो हंड्रेड परसेंट टाइम काम नहीं करता। आपका एनालिसिस सत्तर से अस्सी परसेंट टाइम ठीक बैठ रहा है तो आपका एनालिसिस आप करेक्ट डायरेक्शन में कर रहे हैं। तो ये दोस्तों हमारा ये टूल है, हमने बिल्ड करने का ट्राई किया है, धीरे धीरे फीचर्स में इम्प्रूव करेंगे। अभी निफ्टी के लिए काम कर रहा है, फिर बैंक निफ्टी के लिए काम कर रहा है। आप इस टूल को यूज़ कर सकते हैं open interest analysis टैब में जाने। तो दोस्तों आप हमारा फ्री में Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको ज्वाइन करने के लिए आपसे कोई चार्ज नहीं लग रहा है, उसको ज्वाइन करना बिल्कुल फ्री है। और एक हमारा VIP ग्रुप चैनल भी है, उसको आप ज्वाइन करेंगे तो आपको दो सौ रुपये पर मंथ देना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे VIP चैनल। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो में कुछ सीखने को मिला है या फिर आप ये वाला टूल यूज कर रहे हैं अपने डे टू बेसिस में, तो मुझे जरूर कमेंट्स करके बताइए, और आपको कोई भी फीडबैक है तो भी बताइए। तो दोस्तों चैनल को लाइक करिए, इस वीडियो को सब्सक्राइब करिए, इस टूल को यूज करिए, अपने फ्रेंड्स लोगों को बताइए, intraday basis पे काफी अच्छा टूल है। और कोई भी फीडबैक है तो मुझे कमेंट्स करिए। Thank you for watching.